नॉर्मली हमें यही सुनने को मिलता है कि यूएस ने अलग अलग देशों के ऊपर सैंक्शंस लगाए हैं, लेकिन यह बहुत कम सुनने को मिलता है कि यूएस के ऊपर या यूएस के किसी कंपनी के ऊपर किसी और देश ने सैंक्शंस लगाए हैं। रिसेंटली चाइना ने यूएस के आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के ऊपर सैंक्शंस लगाए हैं। यहाँ से हमें एक बात तो डेफिनेटली मालूम पड़ जाता है कि चाइना का कद एटलीस्ट इतना तो हो ही चुका है जितना में वो यूएस को डायरेक्टली चैलेंज कर सके, और हम देखते हुए भी आए हैं कि बीते कुछ सालों में चाइना ने डायरेक्टली यूएस को चैलेंज भी किया है। ये बाईस में एक आर्टिकल है जहां पे आप देख सकते हैं कि चाइना ने यूएस के आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के ऊपर सैंक्शंस लगाए हैं। चाहे हम बात करें चाइना का या यूएस का, तो इन सब देशों के जो बहुत बड़े रेवेन्यू का सोर्स होता है वो हथियारों को बेचने के बाद ही होता है। और उसके बाद अगर आप जियोपॉलिटिकल न्यूज़ को पढ़ेंगे और समझेंगे तो ये कह पाना बेहद मुश्किल है कि कौन कितना सही है, कौन कितना गलत है। चाहे हम बात करें चाइना की या यूएस की, तो इन दोनों देशों का जो एक सिंगल मोस्ट ऑब्जेक्टिव है वो किसी भी तरीके से अपने ग्लोबल हेजिमनी को स्टैब्लिश करना है। और ये सब जो हम एग्रेशन देख रहे हैं बिटवीन चाइना और यूएस, ये उसी हेजिमनी को एस्टैब्लिश करने का प्रोसेस का एक हिस्सा है। एज पर रिपोर्ट, चाइना ने यूएस के बारह डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वेपन्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज या कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर सैंक्शंस लगाए हैं, जिसमें कि बहुत ही फेमस Lockheed Martin या Raytheon है। और ये सब वो कंपनीज हैं जो बढ़ चढ़कर वेपन्स बेचते हैं। और अगर आपको इनके बारे में अधिक जानना है तो आप सिंपली सिपरी का वेबसाइट को जाके आप पढ़ सकते हैं, जहां पे आपको मालूम पड़ेगा कि टॉप टेन में से छह से सात जो वेपन्स एक्सपोर्टिंग कंपनी है या जिसने सबसे अधिक वेपन्स बेचे हैं बीते सालों में, उसमें आपको मालूम पड़ेगा कि यूएस और चाइना बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट किए हैं। वहीं पे अगर बात किया जाए कुछ वेस्टर्न मीडिया रिपोर्ट का, तो उनका कहना है कि ये जो सैंक्शंस की बातें की जा रही है चाइना के द्वारा, ये सिर्फ कहने मात्र है। कहने का मतलब है कि जहां पे आम जनता को लगता है कि इस कंपनी के ऊपर या इस देश के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए गए हैं, वो चीज भी सही होता है। लेकिन अगर आप उसको थोड़ा सा और डीपली एनालाइज करेंगे या आपके पास अगर और भी आर्टिकल्स को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये सारे देश आपस में इतना ज्यादा इंटरकनेक्टेड होते हैं तो ये बस नाम के लिए ही सैंक्शंस लगाते हैं और कोई ना कोई लूप होल को वो ढूंढ लेते हैं जिस लूप होल का इस्तेमाल करके वो आपस में बिजनेस कर सकें। तो ये भी एक हकीकत है कि ये सारे देश अपने सुप्रीमेसी को एस्टैब्लिश करना चाहते हैं और सैंक्शंस लगाने की बातें भी करते हैं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ ये देश आपस में व्यापार भी बढ़ चढ़कर करते हैं। क्योंकि अभी रशिया यूक्रेन के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा जो कि ऑलमोस्ट ढाई साल होने वाला है, इसी बीच बहुत सारे ऐसे चाइना के ऊपर एलिगेशंस लगाए गए हैं या यूं कह रहे कि वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा ये बहुत ही फर्म तरीके से कहा गया है कि चाइना रशिया को बढ़ चढ़कर वेपन्स दे रहा या तकरीबन वो सभी चीज प्रोवाइड कर रहा रशिया को जो उसे जरूरत है। वहीं पे अगर बात किया जाए Taiwan का, जापान का या फिलीपींस का, तो इन सब देशों को यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सपोर्ट करते हैं। तो कहने का मतलब है कि अगर चाइना रशिया को सपोर्ट कर रहा तो वो गलत है, लेकिन वहीं पे अगर यूएसए Taiwan को सपोर्ट कर रहा तो वो सही है। तो एज एन न्यूट्रल ऑब्जर्वर यहां से भी आपको समझ में आता है कि सिर्फ और सिर्फ अपने हेजिमनी को एस्टैब्लिश करने का ये प्रोसेस है। जहां तक बात किया जाए Taiwan का स्पेसिफिकली, तो Taiwan के बारे में अगर आप थोड़ा सा वक्त निकाल के पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि Taiwan एक आइलैंड देश है जो समय दर समय कभी चाइना के पास रहा, कभी इंडिपेंडेंट रहा और, और वहीं कभी जापान के पास रहा। वहीं दूसरी तरफ यूएस बढ़ चढ़कर Taiwan के फोर्सेस के साथ ज्वाइंट ऑपरेशन करता है, जो कि अगर आप चाइना के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो वो बिल्कुल भी सही नहीं है। वहीं पे अगर बात करें आप यूएस या फ्रांस का या इनके साथ और भी कुछ वेस्टर्न कंट्रीज का, तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये लोग देश कभी भी नहीं चाहेंगे कि पूरे दुनिया भर में शांति बरकरार रहे, क्योंकि इन सब देशों का जो एक बहुत बड़ा रेवेन्यू जनरेट होता है वो कॉन्फ्लिक्ट करके ही रेवेन्यू जनरेट होता है। वहीं पे अगर बात किया जाए तो अगर दो देशों के बीच में टेंशन होता है तो वहां पे आपको डायरेक्टली या इनडायरेक्टली यूएस का प्रेजेंस दिख जाता है। वहीं पे रिसेंटली एक स्टेटमेंट दिया गया चाइना के फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन वैंग वेनबिन के द्वारा, जहां पे वो ये कहते हैं कि यूएस को चाइना का One-China पॉलिसी को मानना चाहिए और Taiwan से वो जितना दूरी बना के रखे उतना ही अच्छा है। इसके पीछे का वजह यह है कि इसी महीने के 20 तारीख को Taiwan के नए प्रेसिडेंट अपॉइंट होते हैं ऑफिशियली, जिन, जिनका नाम है लिया चिंग, और ये जैसे ही प्रेसिडेंट ऑफिस को संभालते हैं वैसे ही ये बढ़ चढ़कर कहते हैं कि Taiwan एक इंडिपेंडेंट देश है और ये किसी के अंडर में नहीं है या नहीं आ सकता। कहने का मतलब है कि डायरेक्टली ये चाइना के जो इंटरेस्ट है उसके अगेंस्ट बातें करता है। जिसके बाद यूएस के द्वारा ये कहा जाता है कि Taiwan यूएस का एक बहुत ही डियर फ्रेंड है। कहने का मतलब ये है कि आप भी ऑब्जर्व करना खुद से कि अगर यूएस कभी भी ये कहता है कि ये देश उसका बहुत ही डियर फ्रेंड है या उस देश के बारे में वो बढ़ चढ़कर तारीफ करता है, तो कहीं ना कहीं उस देश के लिए खतरा बढ़ जाता है। कहने का मतलब है किसी टाइम पे यूएसए पाकिस्तान को बहुत ही मदद करता था और पाकिस्तान के साथ उनके अलग टाइप के ही जियोपॉलिटिकल रिलेशन थे। वैसे ही कुछ देखने को मिला यूक्रेन के साथ में, जहां पे आज भी बहुत सारे एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि यूएस कभी भी नहीं चाहता है कि रशिया यूक्रेन वॉर को रोका जाए। अगर ऐसा होता तो ये वॉर शायद कभी शुरू ही नहीं होता। ऐसा ही कुछ देखा जा रहा है अभी Taiwan के केस में, जहां पे यूएसए इनके मिलिट्री के साथ बढ़ चढ़कर कॉम्बैट ड्रिल कर रहा है, इनको वेपन्स दे रहा। लेकिन ये एग्जैक्टली कह पाना बेहद मुश्किल होने वाला है या हो सकता है कि अगर कल को सच में चाइना अगर Taiwan पे अटैक करता है तो क्या US China के साथ डायरेक्टली कॉन्फ्लिक्ट में उतरेगा, क्योंकि चाइना भी एक न्यूक्लियर पावर देश है और शायद यूएस कभी ये अफोर्ड ना करे कि वो डायरेक्टली एक न्यूक्लियर पावर स्टेट्स को वो चैलेंज करे। क्योंकि 20 तारीख को Taiwan के नए प्रेसिडेंट अपने ऑफिस को ज्वाइन करते हैं और उसके बाद वो कुछ ऐसा कहते हैं जो ठीक चाइना के इंटरेस्ट के खिलाफ होता है। एज अ रिजल्ट ये होता है कि चाइना अपने आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों को मिला के बहुत ही मैसिव मिलिट्री ड्रिल करता है, जिस ड्रिल का नाम दिया जाता है पनिशमेंट ड्रिल। और ये ऑलमोस्ट Taiwan जो आइलैंड देश है उसको घेर के इस तरीके से इस ड्रिल को किया गया, जहां पे ये बताया गया Taiwan को कि आप अपने जो स्टेटमेंट है उसको बहुत ही कैलकुलेटेड तरीके से दें और खास करके वैसा किसी भी शब्दों का इस्तेमाल ना किया जाए जो चाइना के इंटरेस्ट के खिलाफ है। तो ये भी एक अपने आप में बहुत ही थ्रेटनिंग जेस्चर है और एक डायरेक्ट चैलेंज है, ना कि Taiwan को बल्कि यूएस को। उसके बाद अगर बात किया जाए तो मल्टीपल टाइम्स ऐसे हुए हैं कि चाइना के रिस्पॉन्सिबल लीडर्स बहुत बार ये कहते हुए आए हैं कि Taiwan चाइना का ही हिस्सा है और देर सवेर Taiwan को चाइना में मिला लिया जाएगा और चाहे उसके लिए फोर्स का इस्तेमाल ही क्यों ना करना पड़े। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि नो डाउट चाइना से हमारे संबंध अच्छे नहीं है, लेकिन उसके बावजूद हम इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते हैं कि चाइना का कद आज के डेट में बहुत बढ़ा है और वो इतना बढ़ा है कि वो डायरेक्टली यूएस को चैलेंज कर सकता है। इन सब पूरे प्रोसेस में कम से कम एक चीज़ जो हमें समझ में आता है एज एन इंडियन, वो ये है कि हमें भी अपने एक्सपोर्ट या मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर बढ़ चढ़कर फोकस करना चाहिए और स्टेट्स प्लस सेंटर दोनों को मिलके एक बहुत ही वेल प्लान तरीके से हर उस पॉसिबल मौके का फायदा उठाना चाहिए जिससे कि भारत का जो ग्लोबल प्रेजेंस है वो बढ़े और भारत का जो एक्सपोर्ट है वो बढ़े। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.